नमस्कार। RPSC के द्वारा कल रीट एग्जाम को लेकर के की जो है वो जारी कर दी गई है। निश्चित तौर पर जिन बच्चों के मार्क्स जो है उस की में जो है बढ़े होंगे, उतने ही रहे होंगे, मेरी तरफ से उनको शुभकामनाएं। लेकिन ज्यादातर केसेस में जो है मार्क्स जो है वो कम हुए होंगे, ऐसा मेरा मानना है। यह अलग बात है कि G-HELP के द्वारा जो की जारी की गई थी उसमें और RPSC के द्वारा जो की जारी की गई है उसमें ज्यादा फर्क नहीं है। तो एक बार फिर से जो है मैं अपने सब्जेक्ट एक्सपर्ट्स जो हैं उनको ढेर सारी बधाई देता हूं कि आपके द्वारा किया गया कार्य जो है वास्तव में जो बहुत अच्छा था, जिसके कारण क्वेश्चन के आंसर्स में जो फर्क नहीं आया। और अगर ये आया भी है तो दो क्वेश्चंस का जो है फर्क आपको जो दिखेगा आपके मार्क्स में। आपके दो क्वेश्चन हो सकता है कि कम हुए हों, कई बच्चों का एक, कई बच्चों के दो, इससे ज्यादा क्वेश्चंस आपके कम नहीं हुए होंगे यदि आपने G-HELP की की से जो है वो अपने क्वेश्चन पेपर को चेक किया था। यदि आपने किसी अन्य की से जो है इसको चेक किया था तो निश्चित तौर पर ये अंतर जो है वो ज्यादा हो सकता है। मैं यहां पर आपको बताने आया हूं आज के जो बोर्ड के द्वारा की जारी की गई है उसमें कितने ऐसे प्रश्न हैं जिनके ऊपर OBJECTIONS लगाए जा सकते हैं और उनके SOURCES जो हैं वो क्या होंगे। न केवल आपको वो OBJECTIONS और SOURCES बताए जाएंगे यहां पर, बल्कि इसके साथ-साथ आपको वो OBJECTIONS और SOURCES जो हैं उनकी PDF जो है ऑथेंटिक सोर्स के तौर पर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक के माध्यम से, ड्राइव लिंक के माध्यम से यहां पर आपको प्रोवाइड करवाई जा रही है। तो निश्चित तौर पर इसका फायदा यह होगा कि आपको इधर उधर भटकना नहीं पड़ेगा और आपको कौन सा ऑथेंटिक सोर्स जो लगाना है इसकी सूचना हम यहां पर जो है वो दे रहे हैं। न केवल सूचना दे रहे हैं बल्कि वो ऑथेंटिक सोर्स भी उपलब्ध करवा रहे हैं। उससे भी बड़ा सवाल, क्या बोर्ड की की के बाद रीट की जो मेरिट जो है, जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ जो है, उस पर कितना फर्क पड़ेगा? क्या वो बढ़ेगी, क्या वो घटेगी? इस प्रश्न का जवाब भी मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से दूंगा। न केवल दूंगा बल्कि एक और वीडियो के माध्यम से जल्द ही, हो सकता है कल, हो सकता है परसों और हो सकता है दो दिन बाद, डिपेंड करता है कि आप उस सर्वे का हिस्सा बनते हैं या नहीं। यदि आप भी जो हैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक का गूगल फॉर्म भरकर सर्वे में हिस्सा बनते हैं तो हमारे लिए ज्यादा आसान होगा कि आपके लिए कट ऑफ जो है उसको लेकर के आए। लेकिन एक्सपेक्टेड कट ऑफ जो है वो बढ़ेगी या घटेगी इसकी बात मैं वीडियो के अंत तक कर दूंगा। लेकिन इसके साथ साथ कितनी बढ़ेगी कितनी घटेगी इसकी बात मैं अगले वीडियो में करूंगा। डिपेंड करता है कि हमारे पास सर्वे में कितने रिस्पॉन्सेस आते हैं। और आपसे गुजारिश ये है कि आप उस सर्वे का हिस्सा बने। पिछली बार 1564 स्टूडेंट्स ने उस सर्वे के अंदर पार्टिसिपेट किया और मैं चाहूँगा कि इस बार ये संख्या दुगनी हो ताकि हम एग्जैक्ट कट ऑफ जो है उसको बता सकें, उसके करीब पहुँच सकें। शुरू करते हैं आज हम इस एनालिसिस को OBJECTIONS AND SOURCES के नाम से। दोस्तों सबसे पहले जो है अगर जी मैं बात करूँ तो ये क्वेश्चन जो है आपके सामने एसएसटी का क्वेश्चन था। बड़ी हैरानी की बात है कि सिर्फ जो है आपके, अ, दो क्वेश्चन ऐसे हैं यहाँ पर जिनके आप ऑब्जेक्शन लगा सकते हो यदि आपने G-HELP की की से जो है अपना पेपर चेक किया था। उदाहरण के लिए ये जो क्वेश्चन है आपका, अ, इस क्वेश्चन के अंदर जो है आप देखेंगे कि in a food chain a rat comes under the category of, है ना, प्राइमरी कंज्यूमर, सेकेंडरी कंज्यूमर, है ना, टर्टरी कंज्यूमर और प्रोड्यूसर। प्राथमिक उपभोक्ता, सेकेंडरी, अ, उपभोक्ता, तृतीय उपभोक्ता या उत्पादक जो है। तो निश्चित तौर पर जो है, अ, बोर्ड ने जो है इसका उत्तर जो है वो प्राइमरी कंज्यूमर जो है वो माना है। बोर्ड ने इसका उत्तर प्राइमरी कंज्यूमर माना है और सेकेंडरी कंज्यूमर जो है वो भी बहुत सारी जगह पर जो है वो दिया हुआ है। सेकेंडरी कंज्यूमर जो है आप, अ, वेबसाइट्स पर भी देखेंगे, आपको विकिपीडिया पर भी जो मिल सकता है, लेकिन इसका जो सबसे बड़ा सोर्स जो है इसका वो आपका है ये बुक, सामाजिक विज्ञान की कक्षा सातवीं की जो पाठ्य पुस्तक जो है वहाँ पर जो है क्लास सेवेंथ एसएसटी की पेज नंबर 4 की बुक जो है वहाँ पर ये जो पैराग्राफ है इसमें आपको ये बताया गया है कि जो रेट जो है आपका उसको आप सेकेंडरी कंज्यूमर के तौर पर जो वो ले सकते हैं। ये अलग बात है कि कहीं-कहीं शायद इलेवेंथ क्लास एनसीईआरटी के अंदर जो है इसको प्राइमरी कंज्यूमर जो है वो माना गया, लेकिन फिर भी ये आप ऑब्जेक्शन लगा सकते हैं क्योंकि बोर्ड की ही बुक में इस चीज को इस रूप में दिया गया है। तो आपसे ये, अ, एक्सपेक्ट किया जाता है, आपसे ये आशा की जाती है कि आप जिनका ये क्वेश्चन गलत हुआ है, जिन्होंने इस प्रश्न के अंदर जो है द्वितीय उत्पादक, द्वितीय उपभोक्ता जो है वो किया है, वो इसको ऑब्जेक्शन के तौर पे लगा सकते हैं। और सोर्स जो है वो आपका RPSC की बुक है, आपके सामने है, और इसका कवर पेज जो है वो भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहा हूँ, और इसका जो पेज नंबर जो है ये भी मैं आपको दे रहा हूँ, जिसको आप सोर्स के तौर पर यूज कर सकते हैं। ये एक प्रश्न था जो हमारी की में और RPSC की की में जो है वो अलग-अलग था और इसके ऊपर ऑब्जेक्शन लगाए जा सकते हैं। उसके बाद इंग्लिश का ये जो क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन के ऊपर, इस क्वेश्चन के ऊपर भी आप ऑब्जेक्शन लगा सकते हैं। अगर जे आपने इसको बरी किया तो इसको जो है ऑब्जेक्शन लगाने की कोई जरूरत नहीं है। लेकिन यदि आपका ये क्वेश्चन गलत हुआ है बोर्ड की की के हिसाब से, आप इसके ऊपर ऑब्जेक्शन लगा सकते हैं। ऑब्जेक्शन क्यों? क्योंकि आपका ये शब्द जो है उसका फोनेटिक ट्रांसक्रिप्शन यही होता है। ऑब्जेक्शन के लिए आप किसको यूज करेंगे? आप यूज करेंगे डैनियल जोन्स जो है उनकी इस बुक को जो है English प्रोनाउंसिए-, English pronouncing dictionary जो है इसको जो है आप यूज करेंगे सोर्स के तौर पर। ऑथेंटिक सोर्स हैं डैनियल जोन्स जो है एक बहुत बड़े फोनेटिशियन है, आप इनकी बुक जो है इनको रेफर कर सकते हैं। और पेज नंबर 52 के ऊपर जो है आपका यहां पर लगभग, अ, जो है वो बताया है बैरी को जो है, और पेज नंबर 70 के ऊपर जो है, पेज नंबर 70 जो है वहां पर आपको, अ, जो है वो बताया है बरी के ऊपर, माने आपका बैरी और बरी दोनों का जो फोनेटिक ट्रांसक्रिप्शन जो है वो आपका यही रहता है। तो ये क्वेश्चन आप लगा सकते हैं ऑब्जेक्शन। सोर्स रहेगा डैनियल जोन्स की पुस्तक, पेज नंबर 52 एंड 70 जो है वो 52 और 70 को आप सोर्स के तौर पर लगा सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको ये सोर्स मिल जाएंगे, कहीं इधर उधर भागने की जरूरत नहीं है। उसके बाद जो है आपका हम बात करें अगले प्रश्न की, और इस प्रश्न को देखिए कितनी बड़ी बात मैं कह रहा हूं। जितने भी की जारी हुई बड़े-बड़े, अ, इंस्टीट्यूट्स के द्वारा, बड़े-बड़े टीचर्स के द्वारा जो है वहां पर इसका उत्तर जो है वो सी माना गया, ठीक है, और हमने जो है इसका उत्तर जो है वो बी जो है वो दिया। और ये निश्चित था कि सी जो है इतना, अ, मतलब, अ, वाइड, अ, पर्सपेक्टिव है सी ऑप्शन का जो है ये होना ही था, और इसीलिए बी और सी दोनों ही इसके उत्तर जो है वो माने गए हैं। इसके दोनों ही उत्तर जो है वो बोर्ड के द्वारा माने गए हैं। एक बार फिर से जो है हमारे जो सब्जेक्ट एक्सपर्ट्स जो है, पेडागोजी के जो सब्जेक्ट एक्सपर्ट हैं, उनको दिल से शुक्रिया, सलाम कि बी और सी दोनों ही जो हैं इसके उत्तर बोर्ड की की के द्वारा जो वो माने गए हैं। तो इसलिए इस प्रश्न के ऊपर किसी तरह का कोई ऑब्जेक्शन जो है वो नहीं लगाया जा सकता। यदि कोई इसके ऊपर ऑब्जेक्शन लगाना चाहता है, ठीक है, तो उसको वो सोर्स जो है वो तलाशने होंगे, क्योंकि गुंजाइश कम है। फिर भी यदि किसी को लगता है कि, अ, ये क्वेश्चन का आंसर सिर्फ it enhances learning होना चाहिए और it is diagnostic नहीं होना चाहिए, तो वो आप अपना सोर्स जो ढूंढ सकते हैं। मेरे पास इसको लेकर के कोई सोर्स नहीं है। उसके बाद एक प्रश्न ये था कि सीसीई में व्यापकता का आशय निम्न से नहीं है, ठीक है, और विषयों की व्यापकता, उपकरणों की व्यापकता, दायरे की व्यापकता, हो सकता है कि लिखने में थोड़ा गड़बड़ हो गई हो टाइपिस्ट से। पिछली बार इस प्रश्न का उत्तर REET 2017 में इसका उत्तर जो है वो आपका डी जो है वो माना गया, ठीक है, और इस बार इसका उत्तर जो है वो ये माना गया है, है ना। तो आप इसके अंदर सोर्स में बोर्ड के जो है RPSC जो है उसके साइट से जो है आप ये की उठा सकते हैं। 2017 रीट एग्जाम की RPSC की खुद की की जो है उसमें इस प्रश्न को जो है कुछ अलग तरीके से बताया गया है और कल रात को जो की जारी हुई है उसमें कुछ अलग तरीके से बताया गया है। आप उस की को सोर्स के तौर पर यूज कर सकते हैं, आप उस की को सोर्स के तौर पर यूज कर सकते हैं। इस क्वेश्चन के अंदर जो है ये आपका तीसरा प्रश्न था और उसके बाद इस प्रश्न के लिए जो है मैं जो है आपसे सॉरी फील कर सकता हूं क्योंकि हमारी की में ये प्रश्न जो है वो गलत था। सिर्फ एकमात्र एक सा क्वेश्चन जो है पूरे के पूरे आप सभी लैंग्वेजेज को मिला लें, संस्कृत, हिंदी, पंजाबी और इसके अलावा जो लैंग्वेजेज को मिलाने के बाद एसएसटी, मैथ, साइंस, है ना, मैथ साइंस में जरूर एक या दो क्वेश्चन है ऐसे जो मेरी की में जो है वो गलत थे और एक ये क्वेश्चन जो है इस प्रश्न में जो है आपका उत्तर जो है वो ए है, ठीक है, मिश्र वाक्य जो है, और ये बोर्ड के द्वारा ए ही माना गया है और इसके ऊपर किसी तरह का कोई ऑब्जेक्शन जो है वो नहीं लगाना चाहिए, उसका कोई फायदा जो है वो नहीं है। आप इस चीज को समझ सकते हैं। तो मैं जो जो हमसे गलती होती है उसके लिए मैं यहाँ पर जो है आपके सामने जो रिग्रेट फील कर रहा हूँ, मैं उसके लिए सॉरी फील कर रहा हूँ। निश्चित तौर पर जो है इस प्रश्न का उत्तर जो है वो हमें ए ही देना चाहिए था। फिर भी मैं आपको ये आश्वस्त करना चाहता हूं कि एकमात्र G-HELP की ऐसी की थी जिसके अंदर जो है सिर्फ जो है आप देखेंगे कि कुल तीन क्वेश्चंस का अंतर जो आया, जिसमें से दो जो है वो अभी भी ऑब्जेक्शनेबल हैं। मैं उनके सोर्स बता रहा हूं, उनके जो सोर्सेस जो मैंने आपको आपके समक्ष जो दिखाए, इसके अलावा जो है आप इसको लेकर के जो है जो भी आपको सोर्सेस या ऑब्जेक्शंस जो कहीं से भी मिलते हैं वो आप लगा सकते हैं। ध्यान दें, कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस की जो बुक्स हैं वो ऑथेंटिक सोर्स नहीं हो सकती हैं। गवर्नमेंट के द्वारा या पाठ्य पुस्तक मंडल के द्वारा जो जारी की गई पुस्तकें हैं, सरकारी किताबें जो हैं, या कुछ ऑथेंटिक सोर्स जो हैं जिसमें कुछ बड़े ऑथर्स, English ऑथर्स जो आते हैं, English की बात कर रहा हूं मैं, या कोई और जो है, उनकी पुस्तकें आप लगा सकते हैं। रेफरेंस बुक जो है वो आप लगा सकते हैं, है ना। गाइड जो है वो आप नहीं लगा सकते हैं सोर्स के तौर पर तो है। तो कुल मिलाकर के जो है सबसे बड़ी बात जो है क्या है, सबसे बड़ी बात जो है वो यही है कि आपका जो मेरिट जो है, आपका मेरिट क्या रहने वाली है, मेरिट जो है आपकी घटेगी या बढ़ेगी। मेरा ये कहना है कि मेरिट घटेगी। मैंने जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ बताई थी उसमें जो है मेरिट जो है वो थोड़ा नीचे जाएगी, लेकिन इतना नीचे नहीं जाएगी जितना आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं। कितनी नीचे जाएगी इसके लिए आपको मेरे अगले वीडियो को जो है वो देखना पड़ेगा। क्यों मैं आपको इंतजार करने के लिए कह रहा हूं? इसलिए कह रहा हूं कि मैं हवा में बातें जो है वो नहीं करना चाहता। मैं ये देखना चाहता हूं कि कितने बच्चों के क्वेश्चंस जो हैं उनमें फर्क आया है। मुझे कल से लेकर, कल रात से लेकर के अब तक ज़्यादा नहीं तो 200-250 कॉल्स जो हैं वो आ चुकी हैं और उन सब में जितने भी बच्चों ने जो है वो मुझे कॉल्स किए, मिनिमम एक नंबर कम हुआ है किसी का, ज़्यादातर बच्चों के दो क्वेश्चंस जो हैं वो गलत हुए हैं। अगर ये आप आप भी उन लोगों में हो जिनके एक या दो क्वेश्चन कम हुए हैं तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं कि मेरे एक कम हुए हैं, मुझे मेरे दो कम हुए हैं, और कहीं कहीं तीन क्वेश्चन का फर्क पड़ा है यदि आपने G-HELP की की से मिलान किया है। यदि आपने किसी और की से मिलान किया है तो पांच क्वेश्चन, छह क्वेश्चन, सात क्वेश्चन जो है उनका फर्क पड़ा होगा, कहीं कहीं तो दस क्वेश्चन का भी फर्क पड़ा है। तो यदि आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या जो कमेंट सेक्शन में जो लिंक दिए हुए हैं सर्वे के उसका हिस्सा बनते हैं तो हो सकता है कि हम आपके लिए वो वीडियो कल ही जो है वो लेकर के जो है वो आ जाएं और कल ही जो है आपको शाम को जो है उसके बारे में बता दें कि रीट की एक्सपेक्टेड कट ऑफ जो है वो कितनी नीचे जा रही है। बढ़ने का कोई सवाल नहीं है, क्योंकि 200 बच्चों ने जो 250 बच्चों ने जो मुझे कॉल किए हैं उनमें से कोई भी एक बच्चा जो है वो ऐसा नहीं था जिसने ये कहा हो कि मेरे मार्क्स बढ़ गए हैं, या तो उतने ही रहे हैं, या एक कम हुआ है, या दो कम हुए हैं, या तीन कम हुए हैं, या फिर जो है उनके बहुत ज़्यादा कम हुए हैं। एक भी ऐसा रिस्पॉन्स फ़ोन कॉल मेरे पास नहीं आया जिनके मार्क्स जो बढ़े हों। हो सकता है कि बहुत सारे बच्चों के मार्क्स बढ़े भी हों और उन्होंने जो मुझे मुझसे संपर्क ना किया हो, मैं इस बात से इनकार नहीं करता हूं। इसीलिए मैंने वीडियो की शुरुआत में कह दिया था उन सभी बच्चों को ढेर सारी बधाई जिनके मार्क्स उतने ही रहे हैं या बढ़े हैं। फिर आएंगे आपके समक्ष जो है, मैंने आपसे कहा था जब तक आप सरकारी स्कूल में नहीं पहुंच जाते, जब तक आपके सिग्नेचर जो है वो ग्रीन रजिस्टर पर हो नहीं जाते, तब तक हम आपसे जुड़े रहेंगे, बने रहेंगे, लाते रहेंगे वीडियो जो है आपकी समस्याओं के समाधान जो है, ताकि आपको अपना वक्त जाया ना करना पड़े। दोस्तों जुड़े रहिए G-HELP Suratgarh के साथ। दो वीडियो जो हमारे, एक एक्सपेक्टेड कट ऑफ को लेकर के और एक जो है how to join G help को लेकर के जल्द ही आने वाले हैं। और प्ले स्टोर के ऊपर G-HELP Suratgarh का एप्लीकेशन जो है वो भी जल्द लॉन्च होने वाला है, ताकि आपको इधर उधर से पूछना ना पड़े कि कैसे ज्वाइन करना है, क्या करना है, सारी बातें अगले दो वीडियो में। तब तक अपना ध्यान अपना ध्यान रखें और स्वस्थ रहें, हंसते रहें, मुस्कुराते रहें, चिंता ना करें। सबके मार्क्स कम हुए हैं, चिंता ना करें, मस्त रहिए, सिलेक्शन होगा आपका, चयन होगा, आपको सिर्फ ऊपर वाले पे भरोसा रखना। इन्हीं शब्दों के साथ धन्यवाद।